हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रूपचंद। आप देख रहे हैं YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru. Friends, आज की जिस टॉपिक की हम बात करने वाले हैं वो जो है हिंदी का एक नया टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों शब्द। यानी जो है शब्द, शब्द भेद और शब्द का परिचय। यानी मित्रों जो है शब्द किसे कहते हैं, शब्द के कितने भेद होते हैं, शब्द के कितने प्रकार होते हैं, उसी के बारे में हम लोग चर्चाएं करेंगे। तो आइए हम लोग ज्यादा बातें नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं दोस्तों शब्द किसे कहते हैं। तो सभी बच्चे जानते हैं कि शब्द किसे कहते हैं। मित्रों शब्द किसे कहते हैं, यही जो है शब्द हम लोग जानते हैं अक्षर, अक्षरों या वर्णों के मेल से बना स्वतंत्र सार्थक ध्वनि समूह को हम लोग क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। यही मित्रों जो है अक्षरों या वर्णों के मेल से बना स्वतंत्र स्वार्थक सार्थक ध्वनि समूह को हम लोग क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। जैसे मित्रों उदाहरण के माध्यम से, जैसे मन, मन जानते हैं हम सभी बच्चे, मन क्या है दोस्तों, मन एक शब्द है। मन एक क्या है, मन एक शब्द है जो चार वर्णों, चार वर्णों माँ, डंडी वाला माँ, छोटा आ, डंडी वाला ना, जो हलंत लगा है, तथा आ, छोटा आ से मिलकर दोस्तों बना है मन। यही जो है अभी शब्द किसे कहते हैं, अभी हमने परिभाषा पढ़ा कि अक्षरों या वर्णों के मेल से बना स्वतंत्र सार्थक ध्वनि समूह क्या कहलाता है भैया, शब्द कहलाता है। जैसे मन क्या है दोस्तों, मन एक शब्द है जो चार वर्णों माँ, डंडी वाला माँ, छोटा आ, डंडी वाला ना तथा छोटा आ से मिलकर बना है। यानी चार वर्णों से मिलकर बना है ना, तो मन क्या है, मानी वर्णों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। अब मित्रों हम लोग शब्द के भेद, शब्द के भेद पढ़ेंगे। यानी शब्द के भेद कितने भेद होते हैं, तो शब्द के मित्रों दो भेद होते हैं। शब्द के जो है कितने भेद होते हैं, शब्द के दो भेद होते हैं। कौन कौन, तो आइए देखते हैं। पहला है सार्थक शब्द, दूसरा है दोस्तों निरर्थक शब्द। सार्थक किसे कहते हैं दोस्तों, निरर्थक किसे कहते हैं, आइए उसका हम लोग परिभाषा सहित देखते हैं। सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द दोस्तों, तो सार्थक शब्द किसे कहते हैं, तो जिन शब्दों का, जिन शब्दों का कोई निश्चित अर्थ होता है मित्रों, यानी जिन शब्दों का कोई निश्चित अर्थ होता है उन्हें हम लोग सार्थक शब्द कहते हैं। जैसे घर, विद्यालय, शहर आदि, ये सब क्या है दोस्तों, ये सब सार्थक शब्द है। जैसे रोटी, रोटी भी एक क्या है, सार्थक शब्द है। लेकिन अभी रोटी को हम लोग कुछ, कुछ लोग कहते हैं कि रोटी ओटी, कपड़ा उपड़ा, कपड़ा तो है ये उपड़ा क्या है, रोटी ओटी, रोटी तो है ये ओटी क्या है। तो दोस्तों जो रोटी होगी वो क्या हो जाएगा, सार्थक शब्द हो जाएगा, और जो ओटी हो जाएगी वो क्या हो जाएगा, निरर्थक शब्द हो जाएगा, है कि नहीं। सार्थक शब्द किसे कहते हैं, जिन शब्दों का कोई निश्चित अर्थ है, कोई निश्चित अर्थ होता है उन्हें सार्थक शब्द भैया कहते हैं। जैसे बच्चों, जैसे घर है, विद्यालय है, शहर है आदि। इसको कह, अभी, अभी घर को हम लोग क्या कह दें, घर कह दें घर और, घर और विद्यालय उद्यालय, विद्यालय तो होए, उद्यालय क्या है, यानी विद्यालय क्या हो जाएगा, सार्थक शब्द हो जाएगा, और उद्यालय जो है कह देंगे इसको हम निरर्थक शब्द हो जाएगा। तो दोस्तों निरर्थक शब्द किसे कहते हैं, थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं आइए।
यानी भैया जो है जिन शब्दों का कोई, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग निरर्थक शब्द कहते हैं। जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं भैया? उसे निरर्थक कहते शब्द कहते हैं। जैसे ओटी, वानी, अभी नहीं कहा, कहा हमने कि रोटी, ओटी, रोटी तो सार्थक शब्द है, ओटी क्या हो जाएगा? निरर्थक शब्द हो जाएगा। वानी, चू, खटखट आदि, ये सब क्या है मित्रों? ये सब जो है निरर्थक शब्द है, जिसका जो है जिन शब्दों को कोई अर्थ नहीं होता उसे हम लोग क्या कहते हैं? निरर्थक शब्द कहते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों हम लोग शब्दों का वर्गीकरण, यानी शब्द का वर्गीकरण। शब्दों का वर्गीकरण कितने प्रकार का होता है, आइए हम लोग उसी के बारे में देखते हैं। शब्द का वर्गीकरण, ये शब्द को कितने भागों में बांटा गया है। तो शब्दों का वर्गीकरण पहला दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर शब्द, शब्द का वर्गीकरण पहला उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा रचना या बनावट के आधार पर, और तीसरा दोस्तों रूप या प्रयोग के आधार पर, और तीसरा के तीसरा क्या है? अर्थ है, अर्थ के आधार पर। दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर, रूप या प्रयोग के आधार पर, अर्थ के आधार पर। जो है शब्दों का वर्गीकरण हम कितने भागों में बांटे? जो है चार भागों में बांटे दोस्तों। कितने भागों में? चार भागों में। पहला उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा है रचना या बनावट के आधार पर, तीसरा है दोस्तों रूप या प्रयोग के आधार पर, और चौथा है अर्थ के आधार पर। तो ये जो है शब्दों का चार वर्गीकरण है। आइए एक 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 बारे में हम लोग विस्तार से मित्रों जो है चर्चाएं करते हैं। चलिए भैया हम एक एक चर्चाएं करेंगे। पहला दोस्तों है उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति उत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण, उत्पत्ति के आधार पर शब्द जो है कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, आइए देखते हैं। पहला दोस्तों है तत्सम, पहला है तत्सम, दूसरा है तद्भव, तीसरा है देशज, और चौथा है दोस्तों क्या विदेशज। हम समझते होंगे तत्सम किसे कहते हैं, तद्भव किसे कहते हैं, और चौथा दोस्तों पांचवा क्या है संकर शब्द। ये जो उत्पत्ति के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण, उत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? शब्द चार प्रकार के होते हैं। पहला है दोस्तों तत्सम, दूसरा है तद्भव, तीसरा है देशज, चौथा है विदेशज, पांचवा है संकर। अब हम लोग एक एक का चर्चाएं जो है दोस्तों विस्तार से करेंगे। पहला तत्सम, तत्सम शब्द, तत्सम किसे कहते हैं मित्रों? तो एकदम सरल Trick के माध्यम से अभी हम देखेंगे, याद हो जाएगा। दोस्तों वैसे जो गांव का मॉडल बोला जाता है भाषा में, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे तद्भव कहते हैं। और जो संस्कृत में बोला जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तत्सम कहते हैं। और जो गंवई रूप बोला जाता है वो तद्भव होता है। तो तत्सम शब्द किसे कहते हैं? जो संस्कृत मॉडल हो, यानी ये संस्कृत के वे शब्द, संस्कृत के संस्कृत के वे शब्द जो अपने मूल रूप से, जो अपने मूल रूप से हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें जो हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। ये तत्सम शब्द किसे कहते हैं? ये संस्कृत के वे शब्द जो अपने मूल रूप में हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उसे हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे दोस्तों है गृह, गृह, गृह क्या है? तत्सम है, लेकिन इसका अगर हम कहते हैं तद्भव क्या होगा तो घर हो जाएगा। अग्नि, अग्नि का भी हम तद्भव करेंगे क्या हो जाएगा? आग हो जाएगा। दुग्ध, दुग्ध का भी हम लोग तद्भव बनाएंगे क्या होगा? दूध हो जाएगा। यानी जो संस्कृत में हो वो जो है तत्सम होता है, और जो गंवई मॉडल होता है उसे क्या कहते हैं हम लोग? तद्भव कहते हैं मित्रों। और भिक्षा, भिक्षा हम लोग जानते हो भिक्षा भीख होती है, भीख मांग रहे हैं, भीख क्या हो जाएगा? तद्भव। गांव में कहते हैं लोग भीख, लेकिन इसको अगर भिक्षा हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा दोस्तों। और श्रावण, श्रावण को हम लोग गाँव में कहते हैं, सावन कहते हैं, मुख मुख तो ये सब क्या है दोस्तों? इसे तत्सम शब्द है। क्या है सब? तत्सम शब्द। ये जो संस्कृत भाषा में होते हैं तत्सम कहलाते हैं, और जो गाँव के मॉडल होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तद्भव कहते हैं। तो आइए देखते हैं तद्भव किसे कहते हैं। तो दोस्तों तद्भव संस्कृत के वे शब्द जो प्राकृत अपभ्रंश पुरानी हिंदी से, पुरानी हिंदी से, यानी संस्कृत के वे शब्द जो प्राकृत अपभ्रंश पुरानी शब्द से गुजरते हुए एक लंबे समय में, एक लंबे समय में परिवर्तित हो गए हो, एक लंबे समय में परिवर्तित हो गए हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग तद्भव कहते हैं। जैसे उदाहरण देख लेते हैं, जैसे कान, कान कभी हम लोग तत्सम क्या कर्ण हो जाएगा, देवा, देवा का भी कहें तत्सम क्या होगा? द्विवर। यानी जो है जो संस्कृत होता है वो तत्सम होता है। जैसे कान हो गया, देवर हो गया, मोर हो गया, मयूर कभी कह दिया जाए, मोर क्या है? तद्भव है। इसका भी तत्सम बनाए क्या है? मयूर हो जाएगा, जो संस्कृत में होता है। संस्कृत में मोर क्या कहते हैं? मयूर। आंख, आंख को संस्कृत में क्या कहते हैं? अच्छी कहते हैं। तो आंख क्या होगा? ये जो है तद्भव होगा, और अच्छी क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा। तो दोस्तों यही है तद्भव। चलिए अब हम लोग देशज शब्द किसे कहते हैं, आइए देखते हैं। देशज नाम से, जैसा कि नाम से हम लोग देशज यानी जो एकदम देसी हो, एकदम गांव का हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? देशज शब्द कहते हैं। वे शब्द, वे शब्द जो स्थानीय, स्थानीय, जो स्थानीय या क्षेत्रीय प्रभाव से, क्षेत्रीय प्रभाव से जरूरत के हिसाब से दोस्तों, जरूरत के हिसाब से हिंदी में, हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं, देशज शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं भैया? देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे दोस्तों, जैसे थैला हो गया, गांव में लोग कहते हैं थैला हो गया, लोटा हो गया, पगड़ी हो गई, तेदुआ हो गया, सब क्या है? गंवई मॉडल है, यानी अपने देसी है। लोटा लोग कहते हैं, लोटा वगैरह, पगड़ी हो गया, तेदुआ हो गया, ये सब क्या है दोस्तों? इसे देशज शब्द है। चलिए देखते हैं हम लोग विदेशा शब्द किसे कहते हैं। विदेशा जैसे नाम से लग रहा है विदेशी, यानी किसी दूसरे देश का हो, अपने देश का ना हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? विदेशा शब्द कहते हैं। यानी जो शब्द, जो शब्द हिंदी में, जो शब्द हिंदी में विदेशी भाषाओं, विदेशी भाषाओं से लिए जाते हैं दोस्तों, जो वे शब्द यानी जो शब्द हिंदी में विदेशी, विदेशी भाषाओं से, विदेशी भाषाओं से लिए जाते हैं, उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं। जैसे कानून, कानून क्या है दोस्तों? एक विदेशी शब्द है। अदालत, साबुन, स्टेशन, स्टेशन सब क्या है? सब अंग्रेजी भाषा है, विदेशी है ना। कंपनी, ये सब क्या है मित्रों? ये सब है विदेशी शब्द है। अब हम देखते हैं दोस्तों संकर शब्द, ये जो है संकर शब्द किसे कहते हैं? तो संकर शब्द किसे कहते हैं भैया? संकर जैसे नाम ले दो भी संकर लग रहा है ना, संकर माने मेल होता है। संकर यानी दो भिन्न भाषाओं, यानी अलग अलग भाषाओं से, यानी दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मिश्रण से बने शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं? संकर शब्द कहते हैं मित्रों, संकर शब्द कहते हैं भैया। क्या किसे कहते हैं संकर शब्द? यानी दो भिन्न, जो अलग अलग भाषाओं को, कोई जापानी है तो कोई अरबी है, एक जापानी है तो एक अरबी, एक इंग्लिश है तो एक जापानी है, यानी जो दो, दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मिश्रण से बने शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं? संकर शब्द कहते हैं। आइए थोड़ा उदाहरण देख लेते हैं हम लोग, जो है उदाहरण के माध्यम से समझ जाएंगे जो है संकर शब्द है किसे कहते हैं। आइए भैया हम लोग संकर शब्द का उदाहरण देखेंगे। जैसे टिकट घर मित्रों, टिकट घर क्या है? एक संकर शब्द है। रेलगाड़ी, जांचकर्ता, छायादार और विषाद खाना, कवि दरबार कवि दरबार, ये सब क्या है मित्रों? ये संकर शब्द है, यानी जो है दो भिन्न, जो भिन्न यानी जो है भिन्न अलग अलग शब्दों से मिलकर बने हैं। जैसे दोस्तों टिकट, टिकट, टिकट घर, पहला है टिकट घर। टिकट क्या है दोस्तों? एक अंग्रेजी शब्द है। टिकट क्या है? एक अंग्रेजी शब्द है। और घर क्या है? घर एक हिंदी शब्द है। टिकट घर। रेल, रेल, रेलगाड़ी दोस्तों, रेल क्या है? रेल एक अंग्रेजी शब्द है। ये जो दो, दो भिन्न भाषाओं से मिलकर जो बने होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग संकर शब्द दोस्तों कहते हैं। यानी रेल क्या है? रेल एक अंग्रेजी शब्द है। गाड़ी क्या है? गाड़ी एक हिंदी शब्द है। दो शब्दों, दो भिन्न शब्दों से मिलकर बना कि नहीं? उसके बाद दोस्तों जांच करता, जांच करता अगला है ना, ये ये जो है जांच करता है ना, जांच करता, जांच क्या है? जांच एक फारसी शब्द है। और कर्ता क्या है दोस्तों? कर्ता एक हिंदी है। तो इसे ये सब क्या है? जो है संकर शब्द है। छायादार, छायादार लिखा है ना, ये छायादार ये क्या है? संकर शब्द है। छाया क्या है? छाया एक संस्कृत शब्द है। और दार क्या है दोस्तों? दार एक क्या है? फारसी शब्द है। तो ये सब क्या है? संकर शब्द है। बिसात खाना, बिसात क्या है? बिसात एक अरबी शब्द है। और खाना क्या है? खाना जो है फारसी शब्द है। ये जो भिन्न भाषाओं से मिलकर बना है, तो इसलिए कह सकते हैं हम ये जो है संकर शब्द है। कवि दरबार, कवि क्या है? कवि हिंदी है। दरबार क्या है मित्रों? दरबार जो है फारसी है। तो ये जो है क्या है? संकर शब्द के उदाहरण है। अब चलिए देखते हैं हम रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों। रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं, जैसा नाम से लगा रचना या बनावट के। रचना में देखो कितने अक्षर है, एक दो तीन, तीन अक्षर है ना रचना में। तो रचना में तीन अक्षर है। पूछेगा कि परीक्षाओं में बहुत पूछा जाता है कि जो है रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं, तो भैया रचना में तीन अक्षर है, एक दो तीन, तीन अक्षर है ना। कौन कौन? तो रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? शब्द जो है तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। रचना, रचना कितने अक्षर है? तीन अक्षर है ना। तो पूछेगा कि रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार, तीन अक्षर है, तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। अब एक एक की हम जो है दोस्तों परिभाषाएं देखेंगे। मित्रों यदि आपको चैनल अच्छा वीडियो अगर पसंद आया तो मेरे भाई तो लाइक कर देना, कोई आपको पैसा नहीं कटेगा, मेरा सिर्फ उत्साह बटेगा, कोई पैसा नहीं। सब्सक्राइब कीजिए, आप सब्सक्राइब करेंगे जैसे हम वीडियो बनाएंगे दोस्तों आपको नोटिफिकेशन, आपको सूचना मिल जाए कि हमारा वीडियो जा रहा है। अगर आप सबसे पहले वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई पैसा नहीं कटेगा, कोई बैलेंस नहीं कटेगा आपको। लाइक करेंगे दोस्तों, लाइक किसे कहते हैं? ऐसे होता है लाइक, ऐसे होता है लाइक और इसे होता है डिसलाइक, यानी जो है लाइक करेंगे ऐसे लिखा रहता है, हम बता दे रहे हैं। तो लाइक करेंगे तो हमारा जो है दोस्तों उत्साह बढ़ेगा, इससे आपको बढ़िया वीडियो, कोई पैसा नहीं, आप फ्री में जो है एंजॉय करके पढ़िए मस्त होकर जो है दोस्तों। और काफी जो है किताबों को हम जो है काफी किताबों का अध्ययन करके जो है मिक्सचर करके दे रहे हैं आपको, यानी काफी किताबों का निचोड़, बहुत सी किताबों का निचोड़ दे रहे हैं दोस्तों। चलिए देखते हैं, ज्यादा बातें नहीं करेंगे, आपका समय जो है बहुत कीमती है। तो रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। अब देखते हैं एक एक का हम लोग जो है क्या करेंगे दोस्तों, एक एक का परिभाषा। भैया रूढ़ शब्द किसे कहते हैं, तो देखते हैं हम लोग, वे शब्द, वे शब्द जो प्रारंभ से ही, जो प्रारंभ से ही किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते आए हैं। रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? वे शब्द जो प्रारंभ से ही किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते आए हैं और उनका कोई सार्थक खंड सार्थक खंड में क्या होता है? टुकड़ा टुकड़ा ना हो सके, उनका कोई टुकड़ा ना हो सके, अर्थात खंडित रूप खंडित रूप निरर्थक हो। अगर खंड कर दिया जाए तो उसका रूप क्या हो जाएगा? निरर्थक हो जाए। निरर्थक हो क्या कहलाते हैं दोस्तों? उसे रूढ़ शब्द कहते हैं। उसे हम लोग क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे हाथ हो गया, कान हो गया, चावल हो गया आदि, इन सब का वही जो है खंड कर देंगे तो क्या हो जाएगा? वे सब निरर्थक शब्द हो जाएंगे, उसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा। यानी जो वे शब्द जो प्रारंभ से ही किसी विशेष अर्थ में प्रयुक्त होते आए हो और उनका कोई सार्थक नहीं, टुकड़ा ना हो सके, अर्थात खंडित रूप क्या हो? निरर्थक हो, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। अगर इन लोगों को खंडित कर देंगे, हाथ हो गया, कान हो गया, चावल हो गया, तो ये कोई मतलब नहीं निकलेगा, यानी जो है निरर्थक शब्द हो जाएंगे। अभी हाथ को हाथ को अलग, हा को अलग कर था, कोई मतलब निकलेगा? कोई मतलब नहीं। का को अलग कर दोगे, ना को अलग कर दोगे, का ना, क्या मतलब, कोई अर्थ नहीं निकलेगा, निरर्थक हो जाएगा। तो इसे हम दोस्तों क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। चलिए अगला देखते हैं हम लोग यौगिक शब्द। जैसा नाम से लग रहा है यौगिक, यानी योग से बना है, किसी दो शब्दों के जुड़ाव जुड़ाव है, योग से बना है। तो यौगिक शब्द किसे कहते हैं भैया? दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक शब्दों के या शब्दांशों के मेल से, दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांश शब्दांशों के मेल से बनने वाले शब्दों को, बनने वाले शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं मित्रों? यौगिक शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। इसमें जो है प्रत्येक खंड का अर्थ होता है। इसमें अगर खंड कर दोगे तो प्रत्येक खंड क्या होता है? इसमें जो है प्रत्येक खंड का अर्थ होता है। जैसे दोस्तों हरिद्वार, हरि प्लस द्वार, हरि हरि मीन्स भगवान होता है, द्वार माने द्वार होता है, हरिद्वार, हरिद्वार हो गया ना। नहीं जो है इसका खंड कर दोगे तो जो है किसी न किसी अर्थ दिखाएगा। जैसे हिम दोस्तों, हिम माने बर्फ होता है, आलय हिमालय, हिम धन आलय बराबर क्या हो जाएगा? हिमालय। हिम माने बर्फ और आलय माने घर। अरे ये यौगिक शब्द क्या होता है? अगर शब्द को जो है टुकड़े कर दोगे तो उसका कोई न कोई अर्थ निकलेगा। लेकिन दोस्तों जो है रूढ़ शब्द क्या, रूढ़ शब्द में अगर उसका अर्थ अगर अलग कर दोगे तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है। यौगिक शब्द में क्या, जिसे अर्थ को अलग कर दोगे शब्दों को तो उसका जो है किस कोई ना कोई अर्थ निकलेगा। जैसे हरिद्वार, हरि माने भगवान होता है, द्वार माने द्वार, आप लोग जानते हैं द्वार किसे कहते हैं, हरिद्वार हो गया। हिम माने बर्फ होता है, आलय माने घर यानी हिमालय हो गया। गौ धन मुख, गौ गौ माने गाय, मुख माने मुख जान ही रहे हो, यानी इसका जो है टुकड़े करने पर अर्थ निकल रहा है। तो ये सब क्या होता है दोस्तों? यौगिक शब्द। गौमुख हो जाएगा, है कि नहीं? तो आइए देखते हैं आगे और भी देखते हैं हम लोग जो है अगले जो है पेज में। अब दोस्तों चलेगा योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? <clears throat> अभी तक तो जो है हम लोगों ने यौगिक शब्द पढ़ा, अब जो है हम लोग यो, योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द किसे कहते हैं दोस्तों? ऐसे यौगिक शब्द, ऐसे यौगिक शब्द जो समान अर्थ के स्थान पर, समान अर्थ, अर्थ के स्थान पर कोई विशेष अर्थ, कोई विशेष अर्थ प्रदान करते हैं, कोई विशेष अर्थ प्रदान करते हैं दोस्तों, उसे हम लोग योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। उसे वो क्या, कौन शब्द कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं दोस्तों। जैसे पंकज, पंक धन जा बराबर पंकज। पंकज क्या है दोस्तों? कमल। एक विशेष अर्थ है कि नहीं? एक धन दंत बराबर क्या है? एक दंत, यानी जो है गणेश जी, यानी जो है किस, किसी तीसरे अर्थ को दर्शाता हो। ऐसे यौगिक शब्द जो समान अर्थ के स्थान पर कोई विशेष अर्थ प्रदान करते हैं, योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। अब दोस्तों कमल, कमल एक विशेष अर्थ है भाई। एक धन दंत बराबर एक दंत, यानी जो है गणेश भगवान, गणेश भगवान क्या है? एक विशेष आदमी है, एक विशेष प्रकार की इस कोई देवी देवता ईश्वर है।
तो दोस्तों ये था हमारा जो है योग गुरु शब्द, ये था दोस्तों Part One. इस आप जो है पार्ट दो में और भी जो चर्चाएं हैं करेंगे, आगे करेंगे। अभी तो उत्पत्ति के आधार पर चल रहा है, अब रचना या बनावट के आधार पर नेक्स्ट वीडियो में हम जो है चर्चाएं करेंगे। तो अभी अब वीडियो यही देखने के लिए हम एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।